हाय फ्रेंड्स, Mummy ki recipe में आज आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम Mummy ki recipe में बना रहे हैं मिक्स namkeen, जो खाने में इतनी टेस्टी है तो बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है। आप इस Recipe को एक बार घर पे ज़रूर ट्राई करना। यहाँ पर मैंने लिए कढ़ाई। कढ़ाई के अंदर मैंने यहाँ पर एक चम्मच तेल लिया है। तेल हमारा अच्छा सा गर्म हो चुका है। इसके अंदर मैं एक कप मूंगफली के दाने डालूंगी। चम्मच की सहायता से आपको अच्छी तरह से मूंगफली के दाने को ऊपर नीचे करते हुए चलाते रहना है ताकि मूंगफली के दाने अच्छी तरह से फ्राई हो जाए। इनको जलाना नहीं है, हल्के हल्के से हमें फ्राई करने हैं। मूंगफली के सभी दानों को हम छन्नी के अंदर ले लेंगे। जो भी इसका एक्स्ट्रा तेल होगा वो कढ़ाई के अंदर निकल जाएगा। यहाँ पे एक्स्ट्रा तेल निकल चुका है, सभी को मैंने थाली के अंदर ले लिया है। उसी कढ़ाई के अंदर हम पतले वाले पोहे डालेंगे। इनको भी इसी में इसी तरह से फ्राई करना है और ज़्यादा नहीं जलाना है, हल्का सा फ्राई होते ही इसको निकाल लेना है। आप यहाँ पे देख सकते हो किस तरह से मैं कर रही हूँ। अच्छी तरह से हमारा फ्राई हो चुका है, इसे हम छन्नी में निकाल लेंगे। इसका भी जो एक्स्ट्रा तेल होगा वो सारा बाहर निकल जाएगा। तो चलिए इसको भी थाली के अंदर ले लेते हैं। उसी कढ़ाई के अंदर हम एक चम्मच तिहाई यहाँ पर तेल डालेंगे। तेल हमारा यहाँ पे थोड़ा सा ही डालना है, हमें यहाँ पे कढ़ाई के पत्ते को फ्राई करना है। कढ़ी के पत्ते यहाँ पे आप ज़्यादा कम भी कर सकते हो, पर namkeen में आप ज़्यादा डालेंगे तो अच्छे लगेंगे। यहाँ पे हल्के से फ्राई होने के बाद इसे कुरकुरे बनाने हैं। इस तरह के कुरकुरे हो जाएं तो आप छन्नी के अंदर निकाल लीजिए, जो एक्स्ट्रा तेल होगा इसका भी निकल जाएगा। यहाँ पर मैंने सारे प्लेट के अंदर ले लिए हैं। तो उसी सेम कढ़ाई के अंदर हम एक चम्मच सौंफ डालेंगे। इसे भी अच्छी तरह से फ्राई करना है और जलाना बिल्कुल भी नहीं है। और दो चुटकी हींग डालेंगे, इसे भी अच्छी तरह से चम्मच के साथ चला लीजिए। अच्छी तरह से फ्राई होने के बाद आप गैस का फ्लेम बंद कर दीजिए। चलिए अब namkeen बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने एक थाल लिया है, उसके अंदर मैंने मुमरे लिए हैं। मुमरे यहाँ पर मैंने रोस्ट करके ले रखे हैं। अगर आपके मुमरे थोड़े से सॉफ्ट हों तो उनको कढ़ाई में एक दो बार चला के थोड़े से रोस्ट कर लीजिए, थोड़े से कुरकुरे बन जाएंगे। बाद में आप इसकी namkeen बनाना शुरू कीजिए। चलिए तो ये सारे फ्राई किए हुए इसके अंदर डाल देंगे। मूंगफली के दाने, पोहे, कढ़ी के पत्ते सभी को इसमें डालने के बाद कुछ चटपटा बनाने के लिए लाल मिर्च का एक चम्मच पाउडर डालेंगे, एक चम्मच यहाँ पे धनिया पाउडर डालेंगे, आधी चम्मच यहाँ पे हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच यहाँ पे नमक डालेंगे। नमक आप स्वाद के अनुसार डालिए। एक चम्मच यहाँ पे काली मिर्च का पाउडर डालेंगे, एक चम्मच यहाँ पे चाट मसाला डालेंगे। अगर आपके पास है तो डाल दीजिए, नहीं तो आप अमचूर पाउडर भी इसमें डाल सकते हो। एक चम्मच यहाँ पे चीनी का पाउडर डालेंगे जिसे पीस के तैयार करा है, और एक चम्मच यहाँ पे पुदीने की पत्ती डालेंगे। सभी चीज़ों को इसमें अच्छी तरह से मिक्स करना है। ऊपर नीचे करते हुए अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए ताकि इसमें अच्छी तरह से फ्लेवर जाने चाहिए। मुमरों को बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और अच्छा स्वादिष्ट बनाने के लिए इसके अंदर डालेंगे हम एक चम्मच सौंफ, जो मैंने यहाँ पे अच्छा सा फ्राई करके रखा है। इसे हाथों में लेके क्रश करके आप इसमें डाल दीजिए। इससे बहुत ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आएगा और आपकी namkeen बहुत ज़्यादा चटपटी सी और बहुत ही ज़्यादा लाजवाब टेस्टी टेस्टी बनेगी। अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लीजिए ऊपर नीचे करते हुए। तो चलिए हमारी namkeen अच्छी तरह से रेडी है। चटपटी सी मुमरों की मिक्स namkeen इस तरह से बनाइए घर पे आप।
बड़े आसान तरीके से बना सकते हैं। खाने में इतनी टेस्टी है, बनाने में तो बहुत ही ज़्यादा आसान है। आप इस तरह की namkeen स्टोर करके रख सकते हो, एक से दो महीने तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। कमेंट करके ज़रूर बताना आपको मेरे namkeen की Recipe कैसी लगी है। आपको अगर इस तरह की namkeen की Recipe और जाननी है तो आप मेरे चैनल पर जाके वीडियो को देख सकते हो। आपको मेरे चैनल पर हर तरह की और हर प्रकार की Recipe मिलेगी, वो भी सिंपल तरीके से। तो Recipe को घर पर जरूर ट्राई करें। Thank you.